आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
फ्रेंड्स, हमारा प्रश्न है, m द्रव्यमान एवं r त्रिज्या का एक ठोस गोला कैपिटल M द्रव्यमान एवं कैपिटल R त्रिज्या के वाले एक पतले गोली कोश में रखा हुआ है। दोनों के केंद्रों पर मिलाने वाली रेखा पर एवं गोले तथा कोश के संपर्क बिंदु से x दूरी पर m डैश द्रव्यमान का एक कण रखा गया है। इस कण पर गोले तथा कोश के कारण लगने वाले परिणामी गुरुत्वीय बल का परिमाण ज्ञात कीजिए। यदि पहला केस है हमारा आर एक्स की एक्स की वैल्यू जो है स्मॉल आर से बड़ी और स्मॉल टू आर से जो है छोटी है। अगर एक्स की वैल्यू टू आर से बड़ी और टू आर से छोटी है, एक्स की वैल्यू टू आर से बड़ी है, तो इन तीनों कंडीशन में जो है परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना है। और जो है क्वेश्चन में फिगर क्या दिया गया है, ओके, ये फिगर जो है क्वेश्चन में दिया गया है, ये जो है कोई बड़ा गोलीय कोश है, इसकी त्रिज्या जो है आर दी गई है और ये ये गोलीय कोश है, मीन्स ये खोखला गोला है और ये दोनों के केंद्रों को मिलाने वाली ये कोई रेखा है और इसके अंदर कोई ठोस गोला रखा गया है। तो अब जो है इन दोनों के केंद्रों के मिलाने वाली रेखा पर कोई कोई कण जो है है जिसका द्रव्यमान एम डैश क्वेश्चन में दिया गया है, उस उसको जो है इस यहाँ से इस निचले वाले सिरे से जो है अलग अलग दूरी पे जो है हमें जो है परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना है और ये एक्स की अलग अलग वैल्यू पे। ओके, तो क्वेश्चन में क्या दे रहा है, अब सबसे पहले मैं आपको जो है इस फिगर के थ्रू समझा समझा रहा हूँ कि आखिर मतलब क्वेश्चन में करना क्या है, क्या निकालना है। ओके, तो यहाँ पे ये बड़ा गोला है, इसकी त्रिज्या आर दी है, द्रव्यमान कैपिटल एम दिया है, और ये छोटा गोला है, इसकी त्रिज्या स्मॉल आर है और द्रव्यमान कैपिटल एम है। तो अभी इन दोनों केंद्रों को मिलाने वाली रेखा, इस वाली रेखा पे जो है कोई जो है कण है, तो इसके अलग अलग इसके अलग अलग स्थिति में जो है परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना है। ओके, तो मैंने इसके केंद्र को ए से डिनोट किया है, इसके सरफेस को बी से और इसके सरफेस को सी से। तो जो पहला केस है, पहला केस हमारा क्या बन रहा है, ए से बी तक पहला केस बन रहा है। कैसे बन रहा है, हमारा जो ए है, ए हमारा कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, ए से बी तक जा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो है एक्स की जो, जो वैल्यू है वो आर से जो है टू आर, सॉरी ये टू टू स्मॉल आर के बराबर है। मीन्स जो है यहाँ पे एक्स वाली जो एक्स वैल्यू है यहाँ से ली जा रही है, यहाँ से नापी जा रही है, तो यहाँ से आर आर से बड़ी है, मीन्स जो है ये त्रिज्या से बड़ी है, आर से बड़ी होने का मतलब ये ए से आगे है लेकिन टू आर से छोटी है, तो यहाँ से जो है इस बी वाला, बी से पहले, मीन्स ए से बी के बीच वाला जो है हमारा पहला केस होगा ए वाला, ए से बी तक। हमारा जो दूसरा केस होगा वो कहाँ से कहाँ तक होगा, हमारा जो बी होगा वो बी से सी तक होगा। कैसे, ये जो है बी सी तक हमारा जो है दूसरा केस होगा, जहां पे जो है ये टू आर से ज्यादा है, एक्स की वैल्यू टू आर से ज्यादा मीन्स बी से ऊपर है और जो है कहाँ से कम है? ये कैपिटल टू आर से ज़्यादा है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी कैपिटल टू आर होगी तो उससे कम है। मीन्स इस सतह से यहाँ तक की दूरी जो है, हमारी जो है, इस बार जो है, इस स्थिति में निकालना है, इस बी से सी के बीच में अगर वो कण कहीं भी रहता है, वहाँ पे जो है हमें परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना है। पहले केस में जो है हमारा इस ए से बी तक जो है, इसमें इस छोटे वाले गोले के केंद्र से जो है सतह तक जो है कहीं भी हमारे परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना था ए बी, और दूसरा हमारा बी से सी कंडीशन बन रही है। और तीसरी कंडीशन हमारी क्या बन रही है, सी वाली बन रही है हमारी, यहाँ से सी से लेकर इनफाइनाइट तक, सी से इनफाइनाइट तक, कैसे x की वैल्यू टू आर से ज्यादा है। तो हमारा जो x है यहीं पे, यहाँ निचले बिंदु से, ये दोनों के संपर्क बिंदु से जो है के से नापी जा रही और दोनों को केंद्रों को मिलाने वाली रेखा पर ही जो है वो एम डैश द्रव्यमान का कण जो है गति कर रहा है। तो यहाँ से जो है x greater than two R, x greater than greater than two R का मतलब है यहाँ से यहाँ तक टू आर है, इससे बाहर और इसी केंद्र को इन दोनों को मिलाने वाली रेखा पे ही जो है किसी भी बिंदु पे जो है हमें जो है उस पे परिणामी गुरुत्वीय बल निकालना है इन दोनों गोलों गोली इन दोनों दोनों गोले के कारण। तो x greater than two R है हमारा यहाँ पे। तो ये तीन कंडीशन में हमें निकालना है। तो अब सबसे पहले हम जो है पहली कंडीशन में लेते हैं। ओके, तो पहली कंडीशन के लिए मैंने यहाँ पे जो है फिगर बनाया है, तो आप ये फिगर देखिए। ओके, इस पहली कंडीशन में ये जो है हमने अभी जो है पहली कंडीशन में हम जो है बड़े गोले में जा ही नहीं रहे, छोटे गोले की सिर्फ बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमने ये जो है इस छोटे गोले को इतना बड़ा छोटा गोला बना दिया है, तो यहाँ से इसकी त्रिज्या आर है। अब यहाँ से जो है यहाँ तक किसी इन दोनों के किसी बिंदु पे निकालना है। तो हम मान लेते हैं यहाँ पे एक इसके अंदर इस ठोस गोले के अंदर हम कोई गोला मान लेते हैं जो इस, इस समय जो है ओ एम डैश पार्टिकल यहाँ पे है। ओके, तो यहाँ पे जो है हमें जो है इस गोले के कारण जो है हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। ओके, तो हम क्या करेंगे अब, अब यहाँ पे जो है अब हमने ये जो काल्पनिक एक दूसरा गोला माना है तो इसका द्रव्यमान अगर हम एम डैश मान लें तो यहाँ से एम डैश बराबर हो जाएगा हमारा four divided by three pi. अब इसकी त्रिज्या कितनी होगी, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी, यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर है। यहाँ से यहाँ तक की दूरी एक्स है क्योंकि ये बिंदु एक्स पे है और यहाँ से यहाँ तक की दूरी आर है, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी इसकी, इस वाले काल्पनिक गोले की x minus are, तो एक्स माइनस आर का होल की इंटू रो, रो यहाँ पे घनत्व है। तो यहाँ पे इसका, इस जो हमने काल्पनिक गोला माना है इसका द्रव्यमान हो जाएगा आयतन इंटू घनत्व, इसका आयतन इस तरीके से होगा। अब इसके बाद जो है इस पूरे गोले का द्रव्यमान कितना हो जाएगा, m बराबर हो जाएगा हमारा four divided by three pi R cube into rho. Okay, तो अब इसके बाद जो है इस यहाँ पे जो छोटा पार्टिकल है इस पे जो लगने वाला बल होगा, कुल गुरुत्वीय बल कितना हो जाएगा हमारा, एफ़ बराबर हो जाएगा हमारा जी एम डैश इस वाले गोले और इस बड़े वाले गोले। तो यहाँ पे जो है ये एम डैश अब इसकी सतह पर है, क्योंकि जो है इस काल्पनिक काल्पनिक वाले गोले की सतह पर है तो इस काल्पनिक वाले गोले का द्रव्यमान एम डैश इंटू जो है इस पार्टिकल का द्रव्यमान एम डैश डिवाइडेड बाई जो है इन दोनों के बीच की दूरी कितना है हमारा एक्स माइनस आर का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे हमें ये काल्पनिक गोला मानने की क्यों ज़रूरत पड़ी? क्योंकि जो है ये पूरा का पूरा ठोस गोला है और हम किसी एक बिंदु पे नहीं निकाल रहे। ये जो है यहाँ से यहाँ तक जो है गति कर रहा है, यहाँ से यहाँ तक किसी भी बिंदु पे हमें निकालना है, तो इसलिए हमने यहाँ पे जो है एक गोला हमने काल्पनिक गोला मान लिया है जिसकी दूरी यहाँ से एक्स ले ली है और इस बिंदु पे हम निकाल रहे हैं तो वही हमारा जो है एक्स के कारण जो है यहाँ से यहाँ तक कहीं भी अगर गति करेगा तो उसके लिए वो बल निकल के आ जाएगा। तो यहाँ से एफ़ बराबर G M dash M dash divided by X minus R का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है अब अगर हम इसको सरल करेंगे, एम डैश की वैल्यू अगर इसमें ला के रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा हमारा, ओके। तो अगर यहाँ पर से हम एक पहले इसको हम समीकरण एक मान लेते हैं, इन दोनों को हम डिवाइड कर देते हैं तो यहाँ से एम डैश की वैल्यू जो है एम के रूप में निकल जाएगी जो कि इस गोले का द्रव्यमान है। तो यहाँ से अगर हम इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ से एम डैश बराबर हो जाएगा हमारा एक्स माइनस आर का होल क्यूब, रो रो से कैंसिल हो जाएगा, four by three four by three pi से four by three pi cancel हो जाएगा, एक्स माइनस आर का whole cube R cube into M हो जाएगा। तो एम डैश की वैल्यू अब इसमें यही ले जाके रख देंगे हम। तो यहाँ से जो है एफ बराबर हो जाएगा हमारा जी एक्स माइनस आर का whole cube M divided by R cube और एक्स माइनस आर का होल स्क्वायर पहले से ही था, ओके, और इसके बाद एम डैश भी पहले से था। तो अब जब इसको सरल करेंगे तो यहाँ से जो वैल्यू निकल के आएगी, अब एफ की वैल्यू जो आएगी ये आएगी हमारी G M M dash divided by R cube into X minus R. तो हमारा जो आंसर हो जाएगा अब हमारा G M M dash X minus R divided by small R का होल क्यूब। तो ये हमारा जो है ए से बी तक अगर ये हमारा कण कहीं भी अगर गति करेगा तो इस दोनों गोलों के कारण जो लगने वाला परिणामी गुरुत्वीय बल होगा ये यही इतना होगा, ओके। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम दूसरी वाली कंडीशन पे देखेंगे, ओके। तो अब हम जो है बी वाली कंडीशन देखते हैं। तो बी में हमारा क्या था, जब हमारा पार्टिकल जो है बी से सी तक जा रहा था और इसके बाद ये बी से सी तक जा रहा है, ये टू आर से जो है एक्स से टू आर के बीच में गति कर रहा था, मीन्स यहाँ से बी से सी तक। ये मैंने दूसरी कंडीशन के लिए गोला बनाया, ये जो है बड़ा वाला गोला है जो कि गोली कोश है, खोखला गोला, और ये छोटा वाला ठोस गोला है। ए से बी तक हमने निकाल लिया, बी से सी तक किसी भी बिंदु पे निकालना है। तो मान लेते हैं किसी समय जो है इस वाले यहाँ पे जो है हमारे एम डैश का पार्ट कण जो है यहाँ पे है, तो इसकी इस यहाँ से दूरी जो है एक्स है। तो अगर इसके केंद्र से अगर दूरी निकालेंगे एक्स माइनस आर हो जाएगा।
अब यहाँ पे जो है, इस खोखले गोले के कारण इस बिंदु पे लगने वाला जो बल होगा, वो ज़ीरो होगा। तो क्यों ज़ीरो होगा? क्योंकि जो है, इसके अंदर जो है, उस खोखले गोले का कोई भी द्रव्यमान नहीं है। अगर कोई भी द्रव्यमान नहीं है, खोखले गोले के अंदर हमें यह भी पता है जो गुरुत्वीय क्षेत्र होता है, वो ज़ीरो होता है। तो खोखले के गोले के अंदर गुरुत्वीय क्षेत्र भी ज़ीरो होता है तो इसलिए इस पे जो है, कोई भी गुरुत्वाकर्षण बल नहीं लगेगा इस बड़े वाले गो, खोखले गोले के कारण। तो इस पे बल लगेगा इस सिर्फ़ और सिर्फ़ ठोस गोले के कारण। तो ठोस गोले के कारण जो बल लगेगा एफ़ बराबर कितना होगा? जी दोनों का द्रव्यमान का गुणनफल m into m dash divide by इसके केंद्र से इस कण के बीच की दूरी। तो कण के बीच की दूरी कितनी होगी? अगर यहाँ से यहाँ तक x है और इसकी ये स्मॉल are जो है इसकी त्रिज्या है तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी हो जाएगी? X माइनस are हो जाएगी। ये जो है x माइनस are का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो जो है इस बिंदु पे बी से सी के अंदर बी से सी तक जो है ये कहीं भी जो है इसका जो है इस कण पे जो लगने वाला बल होगा एफ़ एफ़ बराबर G M M dash divided by x minus R का होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके ओके अब हम इस तीसरे वाले कंडीशन की बात करते हैं, जब वो हमारा कण सी वाली हमारी कंडीशन क्या है? सी वाली है सी से इनफाइनाइट तक, जब हमारा x greater than two R है। तो यहाँ से जब ऊपर जा रहा है, अब जो है, अब मान लेते हैं किसी भी बिंदु पे यहाँ पे जो है एक्स वाली कंडीशन में है, यहाँ से जो है इसके जहाँ से ये स्पर्श कर रहा है, यहाँ से इसकी दूरी जो है एक्स है। तो अब अगर इसके केंद्र से दूरी देखेंगे, यहाँ तक x माइनस are होगी और इस बड़े वाले गोले के केंद्र से दूरी देखेंगे तो x माइनस are होगी। अब इस वाले कण पे अगर ये यहाँ पे है तो इस बड़े, बड़े वाले गोले के कारण भी इस पे बल लगेगा और इस छोटे वाले गोले के कारण भी इस पे बल लगेगा। तो यहाँ पे F परिणामी जो गुरुत्वीय बल हो जाएगा, ये जो है सॉलिड बड़े ठोस वाले गोले के कारण और ये जो है हॉलो जो है खोखले वाले गोले के कारण। तो दोनों के कारण जो है ऐड हो जाएगा, क्योंकि बल की दिशा जो है इसी केंद्र की तरफ़ दोनों के कारण होगी, इसलिए मैंने सिंपली ऐड कर दिया है। ओके तो यहाँ से जो है एफ़ बराबर हो जाएगा अब हमारा इस वाले गोले के कारण। जो है ठोस वाले गोले के कारण कितना होगा हमारा जी दोनों का द्रव्यमान, इसका द्रव्यमान स्मॉल एम है, कण का द्रव्यमान जो है एम डैश है, डिवाइडेड बाई ये कितना है, केंद्र से इस पिंड की दूरी कितनी है, एक्स माइनस are का होल स्क्वायर। ओके, अब यहाँ पे एफ़ एस कितना हो जाएगा, तो इसका जो द्रव्यमान है एम है जी, उसका कण का द्रव्यमान एम डैश है, डिवाइडेड बाई केंद्र से केंद्र से उस कण की दूरी जो है एक्स माइनस are का होल स्क्वायर। अगर अब इसको हम लिखना चाहें तो ये कितना हो जाएगा, हमारा जो है एफ़ बराबर जो लग रहा है ये G M M dash divided by x minus R का whole square plus G capital M small m dash divided by x minus capital R का होल स्क्वायर। तो इस सी से इनफाइनाइट तक x greater than two R की कंडीशन में जो लगने वाला परिणामी गुरुत्वीय बल होगा ये इतना हो जाएगा। तो तीनों कंडीशन में मैंने जो है परिणामी गुरुत्वीय बल निकाल दिया, ये क्वेश्चन में पूछा गया था। Okay, thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज़्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।